सपने में हिपो या दर्याई घोडे को देखना काफी सुब और अच्छा माना जाता है जिसको सपने में इस जान्वर की विभी नावस्थाव के माध्यम से सही से समझा जा सकता है जैसे अगर कोई सपने में किसी हिपो या दर्याई घोडे को देखता है तो यह सपना किसी के अंदर मोजूद उन बुरी भावनाओं की ओर संकेत करता है जिनको किसी ने अपनी नेगेटिव सोच के चलते ही पैदा किया होता है जिसको जल से जल दूर करने की चेतावनी ही यह जैनवर किसी को सपने में आकर देता है और अगर कोई सपने में हिपो या दर्याई घोडे से बचकर सफलता पूर्वक भागने में काम्याब हो जाता है तो यह सपना आपको अपने दुस्मनों पर विजय पाने की ओर इसारा करता है और अगर कोई सपने में किसी हिपो को खुद का पीछा करते हुए देखता है तो यह सपना किसी की लाइफ में आने वाली मुसीबतों की ओर ही संकेत करता है जिसके कारण ही किसी को बहुत सी चिंताए अपने जीवन में फेस करनी पड़ सकती है और अगर कोई सपने में किसी हिपो को साफ फानी में गुसे हुए देखता है तो यह सपना किसी के आने वाले अच्छे दिनों की ओर संकेत करता है लेकिन गंदे की चड में बुसा हिपो पहुत सी मुसीबतों के आने की ओर संकेत करता है और अगर कोई किसी क्रोधित हिपो को अपनी ओर आते हुए देखता है या उससे बचकर भागते हुए देखता है तो यह सपना किसी से होने वाले जगडे की ओर संकेत करता है तो ये थे सपने में हिपो या दर्याई घोडे को देखने से सम्मंदित कुछ सपने और उनके मतलब